अगर आप भी WhatsApp का इंटरफेस देखर ठक गए हैं और आप ये चाहते हैं कि WhatsApp के जैसे ही आप एक नई application इंस्टॉल करें और उसमें end-to-end encryption भी हो तो आज किस वीडियो में आपको Sundays एप के बारे में बताने वाले हैं जो Play Store पर available है और Government of India ने उसको launch किया है दोस्तो उसको install करने से लेके और उसको आपको अपना account बनने से लेके उसको कैसे use करना है वहाँ तक का पूरा process बताने वाले हैं तो दोस्तो मैं हूं मुहमन हुसेन और आप देख रहे हैं Tech Helper Hussien Channel अगर आपने विदक इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करें और घंटे वाला बटन दवाना ना भूलें इसके मरी आने वाली हर नहीं वीडियो आप सबसे पहले देख पाएंगे तो चिली दोस्तो शुरू क करते हैं इसके लिए आपको description में link मिल जाएगा या फिर आप play store पे search कर सकते हैं Sundays app यहाँ पे देखिए 4.1 के इसके reviews बगरा है और rating है इसकी 3 पिलस की 1 million से ज़्यादा लोगों ने इसको download किया हुआ है आपको install करके open पे click कर देना है open पे click करने के इसके बाद देखिए इस तरह का interface होगा और यहाँ आपको ok पे click कर देना है यहाँ से आपको इसको allow करना है again allow करना है again allow करना है just allow करके आपको यहाँ पे आ जाना है यहाँ पे देखिए आ गया है welcome to Sundays government instant messaging system और यहाँ से आपको अपना एक mobile प्रोफाइल नंबर यहाँ पे enter करना है I agree पे click करना है और get otp पे click कर देना है otp fill up करने के बाद आपको nest पे click कर देना है उसके बाद इस तरह का interface आपको दिखेगा यहाँ से आप अपने profile picture को set कर सकती है और यहाँ पे आपको अपना full name enter करना है यहाँ आपको अपना gender और यहाँ से आप nest पे click करेंगे यहाँ यह आ गया है यहाँ पे आपको interface यहाँ पे दिखने को मिलेगा आप sync पे click कर देंगे उसके बाद आपके contact sync होना शुरू हो गई है और जो भी आपके contact में होगा जो संदेश app का use कर रहा होगा वो आपको यहाँ पे show करेगा इस तरह से हमारा संदेश app open हो जाएगा यहाँ पे देखिए start conversation का option है यहाँ पे आपको अपकी chat शो होंगी यहाँ से आपके contact सो होंगे यहाँ पे group सो होंगे यहाँ से आपका account शो होगा जैसे ही आप account पे click करेंगे यहाँ से आपको total information अपने accounts की मिल जाएगी notification है, backup है, manage contact है, यहाँ backup पे आप click करेंगे और यहाँ full backup पे आप click कर देंगे उसके बाद जिस भी आपको folder में इस backup को करना है, वुस्व में आप इसको select देंगे, हम camera पे click करते हैं और use this folder पे click कर देते हैं, उसके बाद allow करते हैं तो यहाँ से जो हमारा backup है वो इस folder के अंदर होना शुर screen lock है, यह सब कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, इसके लावा यहाँ से जब आप back आजाएंगे, इसके बाद हमको आजाना है अपने chats में, यहाँ contacts पे click करना है, उसके बाद जो भी हमारा contacts होगा, जिसने संदे से अपका use कर रहा होगा, वो यहाँ पे आ तो यहाँ पे हमको एक और option देखने को मिलेगा, यह plus वाला icon, अगर हम plus वाले icon पे click करते हैं, तो यहाँ से हमको यह option देखने को मिलेंगे, gallery का file, camera, contact और audio का, यह कुछ option है, अगर हमको यहाँ से कुछ भी इनको send करना है, simply gallery पे click करेंगे, gallery open हो जाएगी, जिस भी image को हमको select करके बेजना है, simply यहाँ से हम इसको send कर देंगे, और यहाँ से जो भी हमारी file का size होगा, उसी size में जाएगा, whatsapp के तरह यहाँ पे compress नहीं होगा, इसके अलावा दोस्तों, यहाँ पे हम contacts भी share कर सकते हैं, कोई file है, अगर उस file को share कर सकते हैं, कोई audio है, audio को share कर सकते हैं, य यहाँ पे show होगा, यहाँ पे three dots पे click करेंगे, यहाँ पे आप इसको make favorite बना सकते हैं, clear conversation कर सकते हैं, और यहाँ mute notification कर सकते हैं, इसके लावा अगर आप profile पे click करेंगे, तो यहाँ से देखिए इनका सब कुछ हमकूँ, देखने को मिलेगा, यह secured है, status available है, contact number यह है, last time जो इ to end inscription है, यानि WhatsApp की जो policy थी, आपका जो data है, वो private रहेगा, leak नहीं होगा, इसके अलावा यहाँ पे अगर आप three dots पे click करेंगे, यहाँ से आपको संदेश का web मिलता है, जिस तरह से आपको WhatsApp web मिलता है, pin message मिलते हैं, health का option मिलता है, और यहाँ info services मिलती है, इस पे आप click करेंगे तो यहाँ से आपको type करने के लिए कहेगा, अगर हम यहाँ पे type करते हैं, weather और अपनी city का नाम एंटर करते हैं, तो यहाँ से आपको weather बताएगा, हमने यहाँ पे weather टाइप किया, और यहाँ पे city टाइप की, उसके बाद इसको हम send करेंगे, तो यहाँ पे देखिया आ रहा है, पेले इस merit और temperature आ रहा है, humidity आ रही है, इस तरह से इसमें बहुत सारी features हैं, जिनका use आप कर सकते हैं, so I hope दोस्तों वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और घंटे वाला बटन दमाना ना भूलें, से मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप सबसे पहले देख पाएंगे, तो चली दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, अब तक के लिए जये हैं,